Welcome to Coder students. Students बच्चों, आज जो हम बात करेंगे वो बात करेंगे Servlet Tutorials के बारे में। और आज जो हम Servlet के बारे में बात करने वाले हैं, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में हम बात करने वाले हैं। Servlet के अंदर जो सबसे ज्यादा मेन टॉपिक होता है वो होता है CRUD Operations. किस तरीके से अगर आपको कोई भी प्रोजेक्ट बनाना है तो आप किस तरीके से प्रोजेक्ट को Create करेंगे, इसके लिए आपको क्या आना चाहिए, आपको आना चाहिए कि हम CRUD Operations कैसे परफॉर्म करने वाले हैं, करते हैं। तो बच्चों आज हम बात करने वाले हैं CRUD Operations के बारे में कि किस तरीके से हम insert, update, delete, create, query का यूज करेंगे और किस तरीके से हम हमारे डेटाबेस के अंदर डेटा को स्टोर करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब द चैनल बच्चों। तो ओके, स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों हमने एक यहाँ पर देख रहा है आपको, हमने क्रूड ऐप नाम का एक प्रोजेक्ट बनाया है। इस क्रूड ऐप नाम के प्रोजेक्ट के अंदर सबसे पहले हम जाएंगे index.html पे। तो आज मैं आपको दिखाऊंगा कि यहाँ पर मैंने कुछ CSS का भी यूज किया है हमारे फॉर्म पे। तो सबसे पहले मैं इस प्रोजेक्ट को रन करता हूं और उसके बाद इसकी हम कोडिंग के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं इस प्रोजेक्ट को रन करता हूं और आपको बताता हूं कि किस तरीके से हम इस प्रोजेक्ट का यूज करते हैं। तो सबसे पहले मैंने इसको रन किया और हमारा ये प्रोजेक्ट रन हो चुका है। यहां पर आप देखिए आपका पेज आ गया है हमारा। यहां पर हमारा रजिस्ट्रेशन पेज आ चुका है। इसमें हमने CSS का भी अप्लाई किया है। तो सबसे पहले हम अपना नाम, फुल नेम दे देंगे। मेरा नाम मैंने अमित दिया। ईमेल में दे सकता हूं admin@gmail.com। पासवर्ड दे दिया 12345। उसके बाद एड्रेस, उसके बाद इंदौर, यहाँ पर मैंने क्या दिया, इंडिया दिया। जैसे ही मैं यहाँ पर रजिस्टर करने वाला हूं तो मेरा यहाँ पर सक्सेसफुली रजिस्टर हो चुका है। इसके बाद मैं कहाँ पर जाने वाला हूँ, व्यू डिटेल्स पे जाने वाला हूँ, व्यू एम्प्लॉय पे जाने वाला हूँ। तो आपको यहाँ पर क्या दिख रहा है, व्यू डिटेल्स दिख रही है, हमने यहाँ पर ऐड किया है, ये हमारा डेटाबेस के अंदर पहुंच गया है। तो सबसे पहले हमने क्या किया, डेटा को इंसर्ट किया और इंसर्ट करने के बाद हमने इस डेटा को क्या किया, सिलेक्ट किया। अब सिलेक्ट करने के बाद में आप इसको एडिट भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर एडिट करूंगा तो एडिट में आपको दिख रहा है नेम हमने अमित डाला था, पासवर्ड दिया था। तो यहाँ पर आप सिटी में मैंने यहाँ पर भोपाल करना चाहता हूँ और यहाँ पर आपका इंडिया ही रहेगा और इसको मैं एडिट एंड सेव कर दूंगा। तो आप देखें यहाँ पर आपकी सिटी क्या आ गई, भोपाल आ गई। तो इस तरीके से हम इसको क्या कर सकते हैं, एडिट भी कर सकते हैं। अगर आपको इसको Delete करना है तो आप यहाँ इसको, इसको Delete भी कर सकते हैं। तो हम कोडिंग के थ्रू देखेंगे कि किस तरीके से हम ये CRUD Operations को परफॉर्म करते हैं और किस तरीके से हम इसका यूज करते हैं। अगर आपको यहाँ पे ऐड न्यू एम्प्लॉय करना है तो आप यहाँ पे भी क्लिक कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो स्टार्ट करते हैं। तो ये हमने कैसे बनाया है इसके बारे में आपको बताता हूं। तो सबसे पहले हमने क्या बनाया, इंडेक्स पेज बनाया। अब इंडेक्स पेज के अंदर सबसे पहले हम लोग चलते हैं हमारे HTML के अंदर। तो यहां पर देखो हमने सबसे पहले एक बॉडी के अंदर शो डिटेल्स करके पेज बनाया, व्यू एम्प्लॉइज। तो शो डिटेल्स नाम का पेज होगा, उस पर हम चलेंगे। उससे पहले हम यहाँ पर देखते हैं हमने हमारा फॉर्म बनाया, लेबल बनाए, लेबल के अंदर इनपुट लिया, लेबल इनपुट लिया। यहाँ पर हमने एंटर ईमेल, दोनों यहाँ पर अपन ऐसा लिख सकते हैं एंटर नेम। तो हमने यहाँ पर नेम को एंटर कराया। इसके बाद में आपको यहाँ पर अलग-अलग चीजें दिख रही, हमने पासवर्ड, एड्रेस, सिटी, कंट्री, इन सबको ऐड कराने के बाद सबमिट किया। अब मैं आपको यहाँ पर बताता हूं कि हमने यहाँ पर कौन कौन सा, यहाँ पर क्लास हमने कंटेनर यूज किया है और यहाँ पर क्लास रजिस्टर बटन। तो मैं आपको एक बताऊंगा कि हम नॉर्मली हमारे सीएसएस के अंदर तीन टाइप की सीएसएस का यूज करते हैं। पहला जो सीएसएस होता है वो होता है इनलाइन सीएसएस, दूसरा जो सीएसएस होता है उसको हम बोलते हैं इंटरनल सीएसएस, और जो तीसरा होता है उसको हम बोलते हैं एक्सटर्नल सीएसएस। तो बच्चों यहां पर हमने क्या किया है, यहां पर हमने इनलाइन सीएसएस का यूज किया है और कहीं पर हमने एक्सटर्नल सीएसएस का भी यूज किया है। तो मैं आपको दोनों बताने वाला हूं। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि ये फॉर्म जो हमने बनाया है, सबसे पहले मैं यहां से स्टार्ट करता हूं। इस फॉर्म के अंदर सबसे पहले हमने यहां पर क्या किया है, एक क्लास कंटेनर बनाया है। तो क्लास आईडी, इसको बोलता है आईडी सिलेक्टर। तो यहां पर आप क्लास देखेंगे, यहां पर कंटेनर आपको मिलेगा। ये कंटेनर, कंटेनर का जो पैडिंग है और कलर है वो व्हाइट है। आप जब इसको देखते हैं तो आपको यहाँ पर कलर क्या दिखेगा, बैकग्राउंड का व्हाइट दिख रहा है। अगर आपको इसको चेंज करना है, मान लो मुझे यहाँ पे ऑरेंज करना है, तो मैं यहाँ पे ऑरेंज भी कर सकता हूँ। इसको सेव करूंगा और इसके जाकर यहाँ पे रिफ्रेश करूंगा तो आपको यहाँ पे ऑरेंज दिख जाएगा। तो आप अपने अकॉर्डिंग इसको चेंज कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर क्या किया है बच्चों, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कंटेनर और हमारा कौन सा सिलेक्टर है। जब भी हम डॉट का यूज करते हैं तो उसको हम बोलते हैं आईडी सिलेक्टर, और जब भी हम हैश का यूज, सॉरी, जब भी हम डॉट का यूज करते हैं उसको बोलते हैं क्लास सिलेक्टर, और जब भी हम हैश का यूज करते हैं तो उसको बोलते हैं आईडी सिलेक्टर। इसके बाद में हमने इस कंटेनर के अंदर इनपुट यूज किया है। आपको पता है ये हमारा भी डायरेक्टली हमने यहाँ पर क्या यूज किया है, एलिमेंट सिलेक्टर का यूज किया है। एलिमेंट सिलेक्टर में आप डायरेक्टली नेम दे सकते हैं। तो इसको हमने किस किस के ऊपर अप्लाई किया है, टेक्स्ट के ऊपर अप्लाई किया है, पासवर्ड के ऊपर अप्लाई किया है। ठीक है बच्चों, इसके बाद में मैंने यहाँ पर इनपुट टाइप टेक्स्ट फोकस किया है, पासवर्ड किया है। उसके बाद एचआर एक हॉरिजॉन्टल रूल लिया है। उसके बाद एक बटन लिया है, बटन का बैकग्राउंड कलर रेड दिया है। आप इसको चेंज कर सकते हो। मैं इसको यहाँ पे ऑरेंज भी ले सकता हूँ, तो आप यहाँ पे ऑरेंज ले लो, वहाँ का टेक्स्ट कलर आपको अलग मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो आपको ये ऑरेंज मिल गया। तो आप अपने अकॉर्डिंग इसको चेंज कर सकते हो। ठीक है, इस तरीके से हमने यहाँ पर इसको यूज किया है, इंटरनल सीएसएस को यूज किया है। इसके बाद में इस सीएसएस को हमने अलग-अलग अप्लाई किया है। तो देखिए यहाँ पर हमको सबसे पहले कंटेनर के अंदर यहाँ पर हमने क्लास रजिस्टर यूज किया है। यहाँ पर हमने अलग-अलग चीजों में इनपुट है, तो आपको पता होगा कि हमारा एलिमेंट सिलेक्टर कॉल होगा। ठीक है बच्चों, इस तरीके से आप इसमें इसको यूज कर सकते हैं। अब बच्चों, अब अगर मैं इस फॉर्म को जैसे ही सबमिट करूंगा तो आपने देखा, एक एक पेज करके मैं बताता हूं कि जैसे ही हमारा ये फॉर्म बन गया, इसको हमने सेव किया। अब इसके अंदर मैं डेटा डालता हूं। जैसे हमने इसमें डेटा डाला रवि कुमार, इसके बाद मैं डिटेल डालता हूं Ravi at the rate Gmail dot com. इसके बाद मैं पासवर्ड डाला one two three four five, address डाला वन टू ट्वेल्व कलानी नगर और इंदौर, और यहां पर हमने इंडिया लिया। जैसे ही मैं इसको रजिस्टर करता हूं तो जैसे ही मेरा पेज रजिस्टर होता है, सबसे पहले हमारा कौन सा पेज कॉल होता है, save detail, save detail S E R. तो हम देखेंगे यहां पर हमने किस पेज को कॉल किया है। यहां पर हमने जैसे ही इस फॉर्म को सबमिट किया वो सेव डिटेल्स SER को कॉल करता है। तो सबसे पहले हम यहां पर चेक करेंगे कि जो हमारा सेव डिटेल्स है वो कहाँ अवेलेबल है। तो सबसे पहले हम जावा रिसोर्स में जाएंगे और एसआरसी के अंदर जाएंगे और यहाँ पर com.code के अंदर जाएंगे। तो आपको यहाँ पर दिख रहा है सेव डिटेल SER। तो यहाँ पर जैसा कि बच्चों आपको दिख रहा है इस पेज पे हमने क्या किया है, एक do post method ली है। इस do post method के अंदर हमने दो क्लासेस यूज किए हैं, HTTP servlet request और HTTP servlet response. इसको मैं थोड़ा बड़ा कर लेता हूं तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। इसके बाद में हमने यहां पर थ्रोज एक्सेप्शन किया है, रिस्पॉन्स सेट कंटेंट टाइप किया है, गेट राइटर किया है। इसके बाद में हमने जो भी इनपुट के थ्रू वैल्यूज को सेंड किया था, यहां पर हमने इसको क्या किया है, ऐड किया। क्या क्या ऐड किया है, गेट पैरामीटर, गेट पैरामीटर का यूज करके name, password, email address, city and country. इसके बाद हमने एक ऑब्जेक्ट बनाया, क्योंकि इस प्रोग्रामिंग में हमने किसका यूज किया है, गेटर सेटर का भी यूज किया है। तो यहां पर हमने एक प्रोग्राम बनाया और सॉरी एक ऑब्जेक्ट बनाया। इस ऑब्जेक्ट के थ्रू वैल्यू को हमने ऐड एम्प्लॉय डिटेल्स के अंदर क्या किया है, हमने एक हमारी बीन क्लास बनाई है और इस बीन क्लास के अंदर हमने जो पैरामीटर्स लिए हैं वो मैं आपको बता देता हूं। जो हमने यहाँ पर पैरामीटर्स लिए हैं, इसको मैं थोड़ा सा यहाँ कर देता हूं। तो हमने यहाँ पैरामीटर लिए हैं private ID, name, password, email, country, address, और इसकी मैंने गेटर सेटर मेथड जनरेट कर दिया है। अगर आपको गेटर सेटर जनरेट नहीं करना आता है तो मैं आपको बता देता हूं कि आप इन फील्ड्स को लेने के बाद में आप सोर्सेस पे जा सकते हैं और यहाँ पर कहाँ पे जा सकते हैं, जनरेट गेटर सेटर। तो यहाँ पर आपको पहले से ही मिल रही है तो जनरेट नहीं होगा। अगर किसी बच्चे को डाउट जाता है तो मैं एक बार यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ और आपको बता देता हूँ, यहाँ मैंने सारी गेटर सेटर मेथड हटा दी है। अब आप यहाँ पर जा सकते हैं, सोर्सेस पे जा सकते हैं, जनरेट गेटर सेटर पे जा सकते हैं, सिलेक्ट ऑल कर सकते हैं और इसके बाद में यहाँ पर क्या कर सकते हैं, जनरेट कर सकते हैं। तो जैसे ही मैंने यहाँ पे जनरेट किया तो आपकी सारी मेथड्स जनरेट हो गई। कौन कौन सी मेथड, गेटर सेटर। एक मेथड आपको क्या करेगी, गेट करेगी और एक क्या करेगी, सेट करेगी। तो सबसे पहले जो हमने डेटा क्या लिया है, गेट किया है। गेट पैरामीटर के through name, password, email, address, city, country, इसको हम गेटर सेटर के अंदर लेके जाने वाले हैं। तो यहाँ पर हमने ऑब्जेक्ट बनाया, इस ऑब्जेक्ट के थ्रू हमने सेट नेम मेथड को कॉल किया और नेम को, पासवर्ड को, ईमेल को, एड्रेस को, सिटी को और कंट्री को क्या किया हमने, बोलो बच्चों, सेट किया। तो इसके थ्रू कहां पे जाएगा, इसके अंदर जाएगा और सारी वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी यहां पर सेट हो जाएगी। और आपको मालूम है हम जिसका यूज क्यों करते हैं, करंट रेफरेंस के लिए। तो सारी जगह आपको ये वैल्यू क्या रहेगी, अवेलेबल रहेगी, इसका स्कोप अवेलेबल रहेगा। इसके बाद हमने क्या किया है, इंट स्टेटस लिया है और इसके बाद में हमने क्या किया है, सेव डिटेल्स किया है। तो सेव डिटेल्स एक हमारी क्या है, क्लास है और इस क्लास के अंदर हमने एक मेथड लिखी है सेव, और इस सेव के थ्रू, इस सेव कैसा है, पैरामीटराइज मेथड है, इसके अंदर क्या जाने वाला है, ई। ई हमारा क्या है, ऑब्जेक्ट। तो ऑब्जेक्ट के थ्रू वैल्यू जाकर इसके अंदर क्या होगी, स्टोर होगी। तो हम लोग चलते हैं सेव मेथड के पास में। तो यहां पर देखिए ऐड एम्प्लॉय डिटेल्स ई, ये किस टाइप का रेफरेंस है, क्लास टाइप का रेफरेंस है। इस ई के थ्रू यहां पर देखिए हमने प्रिपेयर्ड स्टेटमेंट का यूज किया है। अगर आपको प्रिपेयर्ड स्टेटमेंट के बारे में जानना है तो आप हमारे जेडीबीसी के वीडियोस में जा सकते हैं, वहां मैंने बताया है कि प्रिपेयर्ड स्टेटमेंट का हम किस तरीके से यूज करते हैं, कैसे यूज करते हैं। तो यहाँ पर हमने डायनेमिक वैल्यू पास किया है। यहाँ पर हमने टेबल बनाई है एम्प्लॉय डिटेल्स टेबल। तो किस तरीके से बनाई है उसको भी हम देखेंगे। यहाँ पर हमारा name, password, email, address, city, country ये दिख रहा है। इसके अंदर हमने वैल्यू पास की। उसके बाद हमने क्या किया, सेट किया है। आपको मालूम है पहले हमने क्या किया था, यहाँ पर अगर मैं बात करूं पुराने टाइम पे तो यहाँ पर हमने क्या किया था, यहाँ पर हमने वैल्यू सेट किए थे नेम, पासवर्ड। इसके बाद सेव डिटेल्स में गए, यहाँ भी हमने क्या किया है, सेट किया है। और सेट करने के बाद में, क्योंकि ये जो सेट स्ट्रिंग मेथड है ये किसकी मेथड है, ये हमारी प्रिपेयर्ड स्टेटमेंट क्लास के अंदर अवेलेबल होती है। तो set as a string one number पे हमारा क्या जाने वाला है, नेम जाने वाला है, पासवर्ड जाने वाला है, ईमेल जाने वाला है, एड्रेस जाने वाला है, सिटी जाने वाला है, कंट्री जाने वाला है। तो यहाँ पर हमने सिक्स क्वेश्चन मार्क लिए हैं क्योंकि ये डायनेमिक वैल्यू को सपोर्ट करते हैं बच्चों। तो इस तरीके से हमने सेट डिटेल्स का यूज किया। अब नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि हम किस तरीके से इसको एग्जीक्यूट करेंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बने रहिए कोडर के साथ। Welcome to coder students. तो लास्ट वीडियो हमने देखा किस तरीके से हम डेटा को सेव करते हैं। अब मैं उसके आगे आपको बताता हूँ। जैसे ही हम यहाँ पर क्या करेंगे, हमारी प्रिपेयर्ड स्टेटमेंट का यूज़ करके प्रिपेयर्ड स्टेटमेंट के अंदर हमारी जो मेथड होती है वो होती है सेट स्ट्रिंग। तो यहाँ पर हमने क्या किया, 1 2 3 4 5 6 वैल्यूज़ को पास किया है यहाँ पर, और ये वैल्यू हमने फैच की है। आप सभी को मालूम होगा ये वैल्यू हमने फैच की है ऐड एम्प्लॉय डिटेल्स क्लास से। अगर आप इस पर इस मेथड पे जाएंगे तो आपको यहाँ पर गेटर सेटर के थ्रू पता चल जाएगा। इसके बाद बच्चों जैसे ही हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, स्टेटस के अंदर हम एग्जीक्यूट अपडेट क्या चलाने वाले हैं, मेथड को कॉल करने वाले हैं। वैसे ही डेटा आपका किसके अंदर जाकर चल स्टोर हो जाएगा, स्टेटस के अंदर, और यहाँ पर आपको रिटर्न क्या मिलेगा, स्टेटस। अब ये स्टेटस जो है वो कहाँ पर आपका है तो मैं आपको बताऊंगा। सेव के अंदर हमने यहाँ पर स्टेटस को देखा था, तो हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, स्टेटस के अंदर वैल्यू लेने के जो हमारा रिटर्न कर रहा है यहाँ पर सेव मेथड, वो यहाँ पर आकर स्टेटस के अंदर स्टोर हो जाएगा। और यहाँ पर स्टेटस ग्रेटर देन 0, अगर आपकी वैल्यू वहाँ पर स्टोर हो रही है 0 से ज़्यादा है, मीन्स आप यहाँ पर क्या होगा, रिकॉर्ड सेव्ड सक्सेसफुली, आपको यहाँ पर एक मैसेज शो होगा। और उसके बाद में सीधा ये पेज किसको इंक्लूड कर देगा, index dot H T M L को। आपको जैसे ही आप दोबारा उसी पेज पर दोबारा चले जाएंगे और यहाँ पर क्या होगा, index dot H T M L आ जाएगा। जैसा मैं आपको बताता हूँ, जैसा कि हमने यहाँ देखा था, मैं इस प्रोग्राम को आपको दिखाता हूँ। आ, इसको मैं लेके जाता हूँ वापस से, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या किया, हम दोबारा डेटा डालने की कोशिश करते हैं। तो मैंने प्रदीप लिया, enter email, enter name Pradeep लिया। मैं यहाँ पर ईमेल देता हूँ एडमिन, पासवर्ड कुछ भी दे देता हूँ 1234। उसके बाद यहाँ पर मैं एड्रेस दे देता हूँ, यहाँ पर मैं इंदौर दे देता हूँ और यहाँ पर मैं इंडिया दे देता हूँ। जैसे ही मैं इसको बच्चों रजिस्टर करूँगा तो आपका डेटा पहुँच गया। जैसे ही हमने रजिस्टर किया डेटा आपका पहुँच गया सेव Servlet के पास में। इसके बाद इसके बाद अगर बच्चों यहाँ पर हमारा डेटा सक्सेसफुली नहीं आता है तो देखिए क्या होगा। अगर मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं कुछ रॉन्ग करता हूँ I think, तो मैं यहाँ पर जाता हूँ सेव डिटेल्स के अंदर और यहाँ पर जाकर मैं क्या करता हूँ, मान लो मेरा जो कनेक्शन क्लास है यहाँ पर, इसका मैं गड़बड़ कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैंने ड्राइवर क्लास के अंदर क्या किया है, एरर जनरेट की है, क्लास का नाम गलत दिया है। इसको मैं बैक करके रिफ्रेश करता हूँ और अब यहाँ पर डेटा को डालने की कोशिश करता हूँ तो देखिएगा आपको क्या यहाँ पे मिलने वाला है। आप यहाँ पर देखेंगे कि आपको यहाँ पर क्या मिलने वाला है। जैसे ही हम यहाँ पर सेव करेंगे वैसे ही आपको यहाँ पर क्या मिलेगा, sorry unable to save record. आपको यहाँ पर ये मैसेज शो हो जाएगा क्योंकि क्वेरी चला नहीं, और यहाँ पर आपको यहाँ पर एक्सेप्शन थ्रो कर देगा और बोलेगा Java dot lang class not found, मतलब आपकी ये क्लास यहाँ पर अवेलेबल नहीं है। तो बच्चों आपको यहाँ पर इस तरीके की भी एरर्स मिल सकते हैं। इसके बाद हम जो नेक्स्ट पार्ट में चलेंगे, जैसे ही हमने इसको सेव कर दिया, सेव करने के बाद में हम लोग क्या करते हैं, व्यू डिटेल्स। हमने क्या किया, व्यू डिटेल्स। तो यहाँ पर आपको मालूम होगा इंडेक्स के पूर्व हमने एक यहाँ पर क्या लिखा है, व्यू एम्प्लॉइज। यहाँ पर आपको यहाँ पर एक लिंक दिखता है, हम इस लिंक पे जाएंगे, बैक करेंगे और यहाँ पर आपको यहाँ पर एक लिंक दिखता है, मैं बैक करूँगा यहाँ पर और इसको रिफ्रेश करता हूँ तो आप सभी को यहाँ पर एक लिंक दिखता है व्यू एम्प्लॉइज। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हो आपको सारी एम्प्लॉय की डिटेल्स दिखती है। तो हम देखें किस तरीके से हमको यहाँ पर व्यू डिटेल्स मिल रहा है। तो व्यू डिटेल्स के लिए हमने यहाँ पर जैसे ही मैं व्यू एम्प्लॉइज पे क्लिक करता हूँ ये कहाँ पर जाता है, शो डिटेल्स के पास में। तो यहाँ पर हम देखेंगे शो डिटेल्स नाम की आपकी Servlet. तो यहाँ पर देखिए हमने वेब डॉट Servlet के थ्रू यूआरएल पैटर्न ले रखा है। यूआरएल पैटर्न के अंदर शो डिटेल करके आपका यूआरएल को फेच करेगा। अब इसके अंदर हमने क्या किया है, system out print L N index dot H T M L, ठीक है, ऐड न्यू एम्प्लॉय। अगर आपको दोबारा से इस डिटेल्स के अंदर क्या करना है, कोई नया एम्प्लॉय को ऐड करना है, तो हम वापस से कहाँ पर जाएंगे, वापस से हम index dot H T M L page पर जाएंगे। उसके बाद हमने यहाँ पर क्या किया है, एम्प्लॉय लिस्ट करके एच वन के अंदर क्वेरी लिखा है। उसके बाद बच्चों यहाँ पर हमने क्या किया है, एक लिस्ट में Add employee details, select details, get all employee method. तो हमने यहाँ पर एक सिलेक्ट डिटेल करके क्लास बनाई है और उस क्लास के अंदर आपको गेट ऑल एम्प्लॉय इंफॉर्मेशन मिलने वाली है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कि सिलेक्ट डिटेल के अंदर क्या है। हमने यहाँ पर सिलेक्ट डिटेल करके जो भी हमारे डेटाबेस के अंदर डिटेल्स अवेलेबल है उसको हमने दो फॉर्म्स में कॉल किया है। पहला जो मेथड बनाया है वो बनाया है public static add details get employee by ID. उसके बाद इसके अंदर हमने क्या किया है, एक ऑब्जेक्ट बनाया है ऐड एम्प्लॉय डिटेल्स का। उसके बाद हमने यहाँ पर कनेक्शन और गेट कनेक्शन मैथ क्लास को हमने कॉल किया है और यहाँ पर गेट कनेक्शन नाम की मेथड। तो यहाँ पर गेट कनेक्शन आपको सभी को मालूम है कि क्या रिटर्न करता है, तो हम देखेंगे गेट कनेक्शन हमको क्या रिटर्न कर रहा है। गेट कनेक्शन हमको यहाँ पर कनेक्शन रिटर्न कर रहा है और क्लास कौन सी है, गेट कनेक्शन डायो। तो इसके अंदर हमने हमारा जो भी है कनेक्शन को लिखा हुआ है। इसके बाद यहाँ पर हमने प्रिपेयर्ड स्टेटमेंट के अंदर डेटा को सिलेक्ट किया है, बट हमने यहाँ पर पर्टिकुलर आईडी के थ्रू यहाँ पर सिलेक्ट किया है। तो यहाँ पर where ID equals to question mark, और उसके बाद हमने यहाँ पर क्या किया है, सेट इंट आईडी 1, आईडी को सेट किया है। उसके बाद हमने रिजल्ट सेट के थ्रू एग्जीक्यूट क्वेरी किया है और RS result set next method का यूज करके हमने सारी वैल्यू को यहाँ पर सेट कर दिया है। Set ID, set name, password, email, address, city, country. और यहाँ पे हमने गेट गेटर के थ्रू सारी वैल्यू को यहाँ पर क्या किया है, गेट किया है। तो ये जो हमको यहाँ पर get string, get string, get string, get string दिख रहा है, ये हमने किसके थ्रू लिया है, रिजल्ट सेट के थ्रू लिया है। और यहाँ पर जो set ID, set name, set password, set email, set address, ये हमारे सेटर हैं। ये हमारे क्या है, सेटर क्लास के थ्रू कॉल हुए हैं। इसके बाद हमने यहाँ पर कनेक्शन को क्लोज किया है। अगर आपको कंप्लीट एम्प्लॉय की डिटेल चाहिए तो हमने यहाँ पर एक मेथड बनाया है गेट ऑल एम्प्लॉय, और उसका जो रिटर्न टाइप है वो लिस्ट है। इस लिस्ट के थ्रू हमने क्या किया है, एरे लिस्ट के अंदर जो भी हमारी एम्प्लॉय है, मैंने आपको बताया था कि हम एरे लिस्ट का यूज़ क्यों करते हैं। जब भी हम कोई फैचिंग ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं, जब भी हमको डेटा रिट्रीव करना रहता है तो उसके लिए सबसे बेस्ट जो तरीका होता है वो होता है एरे लिस्ट। तो यहाँ पर हमने एरे लिस्ट का यूज़ किया है। इसके बाद में यहाँ पर देखिए हमने कनेक्शन बनाया है। इसके बाद में select star from employee details table, तो यहाँ पर हमने रिजल्ट सेट के अंदर वैल्यू को स्टोर किया है, आर एस डॉट नेक्स्ट किया है और उसके बाद में हमने एक एक वैल्यू को यहाँ पर गेट किया है। ये जो हमारी है ये हमारी सेटर गेटर मेथड के थ्रू वैल्यू आ रही है और ये जो गेट इंट है ये हमारी आपको मालूम होगा प्रिपेयर्ड स्टेटमेंट की मेथड है। इसके थ्रू हमने सारी वैल्यू को गेट करने के बाद हमने यहाँ पर ई ऑब्जेक्ट के अंदर स्टोर कराने के बाद लिस्ट के अंदर ऐड करवा दी वैल्यू को, और उसके बाद हमने क्या रिटर्न किया है, लिस्ट को क्या किया है यहाँ पर रिटर्न किया है। तो बहुत सारे बच्चों इंटरव्यू में भी बहुत सारे लोग पूछ सकते हैं आपसे कि आप किस तरीके से किसी एरे के एरे लिस्ट के अंदर डेटाबेस की वैल्यू को स्टोर कराओगे, तो उसके लिए बेस्ट एग्जांपल है। इस तरीके से हमने यहाँ पर इसको रीड किया है। तो हम वापस चलते हैं शो डिटेल्स में और यहाँ देखते हैं किस तरीके से हमने एम्प्लॉय की डिटेल को, और इसके बाद हमने दोबारा से इसके लिस्ट के अंदर स्टोर कराया है। यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट चीज़, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि Servlet के अंदर हम लोग इस यहाँ पर हम आ, किस तरीके से सीएसएस यूज करते हैं, तो हमने यहाँ पर क्या किया है, आउट डॉट प्रिंट के अंदर एक लिंक बनाया है। इस लिंक के थ्रू हमने क्या किया है, एक एक्सटर्नल सीएसएस को इसके अंदर ऐड किया है। इसी वजह से, उस एक्सटर्नल सीएसएस की वजह से हमको वहां पर ये जो शो एम्प्लॉय में डिटेल्स दिख रही है इसी वजह से दिख रही है। इसके लिए मैं आपको चेंज करके भी बता सकता हूँ। आप स्टाइल डॉट सी एस एस पे जाएंगे तो स्टाइल डॉट सी एस एस हमको कहाँ मिलेगा, यहाँ मिलेगा वेब कंटेंट के अंदर। तो हमने अभी ऑरेंज कलर दिया है, आप इसको रेड कर सकते हैं, तो आपको समझ में आ जाएगा किस तरीके से हमने यहाँ पर इसको यूज़ किया है। तो आप ऑरेंज जो हमने बैकग्राउंड कलर दिया है इसको हम चेंज करते हैं, इसको हम रेड कर देते हैं, तो आपको समझ में आ जाएगा कि हमने यहाँ पर टेबल के लिए भी सीएसएस को यूज़ किया है। तो यहाँ पर आप देखिएगा, शायद इसके लिए आपको नया लिखना पड़ेगा, तो मे बी उसके वजह से कलर चेंज नहीं हो रहा है। थोड़ी देर में इसको देखेंगे अभी जब दोबारा रन करेंगे तो यहाँ पर आपको कलर क्या दिखेगा, रेड दिखेगा।
इसके बाद हम लोग चलते हैं सिलेक्ट डिटेल के अंदर, शो डिटेल्स के अंदर। इसके बाद हमने क्या किया है, यहाँ पर फॉर लूप का, फॉर ईच लूप का यूज़ करने के बाद जो भी हमारी वैल्यू इस लिस्ट के अंदर आएगी, इस लिस्ट ऑब्जेक्ट के अंदर आएगी, वो हमने ई के अंदर स्टोर कराने के बाद में गेट आईडी, गेट नेम को वैल्यू को गेट करने के बाद यहाँ पर इस टेबल के फॉर्म में यहाँ पर शो कराया है। यहाँ पर हमने दो चीज़ों का यूज़ किया है, एडिट का भी यूज़ किया है और Delete का भी यूज़ किया है। तो एडिट करने के लिए हम यहाँ पर क्या बना रहे हैं, Update डिटेल सर्व। किसके थ्रू हम एडिट करने वाले हैं, आईडी के थ्रू, और यहाँ पर आईडी के Delete थ्रू हम यहाँ पर वैल्यू को क्या करने वाले हैं, Delete करने वाले हैं। तो नेक्स्ट लेक्चर में आपको बताऊंगा कि Update कैसे करना है और Delete कर कैसे करना है। तब तक के लिए बने रहिए कोडर के साथ। Welcome to coder students. तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि किस तरीके से हम डेटा को एडिट करते हैं और किस तरीके से डेटा को हम Delete करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि यहाँ पर हमने देखो एडिट और Delete किस तरीके से करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम अपनी एप्लीकेशन को रन करेंगे और रन करने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से हम इस डेटा को एडिट और Delete कर रहे हैं। तो आपको अच्छे समझ में आएगा कि किस तरीके से हम इसको यूज कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमने क्या किया है, हमने अपना सर्वर को स्टॉप किया और इसके बाद में हमने अपनी एप्लीकेशन को क्या किया, रन किया। तो रन करने के बाद हम देखेंगे किस तरीके से हमारा यहाँ पर ऑपरेशन परफॉर्म हो रहे हैं, एडिट और Delete. आप देखने के लिए हम लोग व्यू एम्प्लॉयड पे जाएंगे। देखिए लास्ट टाइम पे आपका ये रेड कलर नहीं आ रहा था, अभी ये रेड कलर आने लगा है। लास्ट टाइम पे आपको ऑरेंज मिल रहा था, अभी रेड आ रहा है, ठीक है। इसके बाद मान लो मुझको यहाँ पर प्रदीप की डिटेल को पहले एडिट करके बताता हूँ, एडिट ऑप्शन और उसके बाद में Delete. तो मुझे यहाँ पर एडिट करना है, तो यहाँ पर आपको दिख रहा है इंदौर दिख रहा है, इसको मैं भोपाल कर देता हूँ और इंडिया कर देता हूँ। यहाँ पर मुझे मान लो प्रदीप कुमार करना है तो मैं यहाँ पर प्रदीप कुमार कर देता हूँ और इसको क्या कर देता हूँ, सेव कर देता हूँ। तो आप यहाँ देखिए आपको प्रदीप कुमार मिल रहा है और यहाँ पर आपको भोपाल मिलेगा। तो यहाँ पर आपकी डेटा क्या हो गई, आपकी जो भी डेटा था वो क्या हो गया, एडिट हो गया। इसके बाद में अगर आप चाहें तो यहाँ पर आप इसको Delete भी कर सकते हैं। तो हम Delete कैसे करते हैं, यहाँ पर Delete किया तो वो आपकी वैल्यू यहाँ से चली गई। अब किस तरीके से ये दोनों वर्क कर रहे हैं बटने, मैं आपको बताने वाला हूं। तो हम लोग चलते हैं कोड पर। तो सबसे पहले हम देखेंगे एडिट, किस तरीके से हम एडिट कर रहे हैं डेटा को। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एडिट के बारे में। तो सबसे पहले देखते हैं किस तरीके से यहाँ पर एडिट हो रहा है। तो आपको जैसा यहाँ पर दिख रहा है, एडिट करने के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पर अपडेट डिटेल्स SER, इसमें हम किसके थ्रू यहाँ पर अपडेट कर रहे हैं, आईडी के थ्रू। तो सबसे पहले हम चलते हैं अपडेट डिटेल्स के अंदर, और ये अपडेट डिटेल्स आपको कहाँ मिलने वाली है, ये आपको Servlet के अंदर मिलने वाला है। तो कोड के अंदर चलते हैं और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा अपडेट डिटेल Servlet. तो इस कोड को हम देखते हैं किस तरीके से हमने इस कोड को लिखा है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं, आपको पता है यहाँ पर हमने अपडेट डिटेल्स Servlet बनाया है, इसके अंदर रिस्पॉन्स लिया है, अपडेट एम्प्लॉय लिया है, इसके बाद गेट पैरामीटर आईडी को गेट किया है। उसके बाद में यहाँ पर इस आईडी को हमने चेंज किया है, जो भी वहाँ से हमको आईडी मिलने वाली है उसको यहाँ पर हमने लिया है। मान लो मेरी आईडी जो भी थी, मैं आपको बताता हूँ कि मेरी यहाँ पर आईडी जो थी वो है 1108। वो 108 107 कैसे आ रही है मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ कुछ समय बाद। तो यहाँ पर देखिए हमने आईडी को गेट किया। इसके बाद में जैसा कि मैं आपको समझा चुका हूँ गेट एम्प्लॉय बाय आईडी, इस मेथड के बारे में बता चुका हूं। तो इस मेथड के थ्रू हम चलते हैं। यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से हमको अगर किसी पर्टिकुलर आईडी की वैल्यू चाहिए तो यहाँ पर हम कैसे उस मेथड का यूज करते हैं। तो यहाँ पर हमने select from employee details where ID, एक पर्टिकुलर आईडी, और इस आईडी के थ्रू ही हम क्या करने वाले हैं, इस डिटेल्स को क्या करने वाले हैं, फेच करने वाले हैं। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर हम देखते हैं आगे क्या है। ये हमने मेथड कॉल किया, इसके अंदर हमने क्या किया है, एक फॉर्म बनाया है। इस फॉर्म के अंदर आईडी, गेट आईडी को हमने यहाँ पर हिडन रखा है। उसके बाद नेम लिया है, पासवर्ड लिया है, ईमेल लिया है जिसको आप एडिट करने वाले हो, और उसके बाद में गेट एड्रेस लिया है। इसके बाद हमने यहाँ पर क्या यूज किया है, सिटी और कंट्री के लिए यूज किया है। यहाँ पर हमने सिलेक्ट ऑप्शन वैल्यू रखे हैं, सिलेक्ट का यूज किया है। यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर ध्यान से सभी लोग देखो, जैसे ही हम इसको क्या करेंगे, डेटा को एडिट करने के बाद जो आपकी वैल्यू वहां पर फैच हो रही है, मैं आपको बताता हूं। यहाँ पर जैसे ही मैं यहाँ पर एडिट पे क्लिक करता हूं तो आपको यहाँ पर कौन सा फॉर्म दिख रहा है, अपडेट Servlet आईडी। ये क्या कर रहा है, इस आईडी की वैल्यू को क्या कर रहा है, फैच कर रहा है। तो ये पेज हमारा क्या कर रहा है, इस वैल्यू को फैच कर रहा है। और जैसे ही आप क्या करते हो, यहाँ पर किसी वैल्यू को चेंज करते हो, आप जैसे ही क्या करते हो, यहाँ पर वैल्यू को चेंज करते हो, रवि की जगह मैं रवि कुमार की जगह रवि कर देता हूँ, और जैसे ही मैं यहाँ पर एडिट और सेव करता हूँ तो ये कहाँ पर जाता है, शो डिटेल्स पेज के पास में जाता है। ठीक है, अब इसके बीच में क्या-क्या परफॉर्म होता है मैं आपको बताता हूं। तो यहाँ पर इस डिटेल्स पे जाने से पहले तो यहाँ पर जैसे ही मैं परफॉर्म करता हूँ, जैसे ही इस डिटेल्स में जाने से पहले शो डिटेल्स में अपडेट डिटेल्स 2 के अंदर जाएगा और अपडेट डिटेल्स 2 में क्या मिलने वाला है हम देखते हैं। ये जैसे ही हम डेटा को सबमिट करेंगे वैसे ही अपडेट डिटेल्स 2 पर जाएगा। ये क्या करेगा, यहाँ पर हमने क्या किया है, गेट पैरामीटर बाय आईडी लिया है, इस पर्टिकुलर एसआईडी को सेट किया है क्योंकि आपको सभी को मालूम है कि डायरेक्टली हम इंटीजर वैल्यू को आ, सेव नहीं कर सकते, इसलिए हमने इसको क्या किया है, पहले आईडी को गेट किया है स्ट्रिंग फॉर्म में और उसके बाद इसको कन्वर्ट किया है। इसके बाद में हमने नेम, पासवर्ड, ईमेल एड्रेस इसको किसके अंदर स्टोर करा रहे हैं, यहाँ पर add employee details, add employee details object बनाने के बाद फिर से हमने यहाँ पर क्या किया है, सेट आईडी किया है, सेट नेम किया है, सेट पासवर्ड किया है। ये सेटर मेथड का यूज करने के बाद यहाँ पर हम कौन सी क्वेरी चला रहे हैं, अपडेट। तो किस तरीके से अपडेट हो रहा है मैं आपको बताता हूं। तो ये कौन से पे जाएगा, कौन सी क्लास पे जाएगा, ये आपके जाएगा अपडेट डिटेल्स डॉट जावा के अंदर। और कौन सी मेथड कॉल करेगा, अपडेट को कॉल करेगा। और यहाँ पर हमने क्या किया है, गेट कनेक्शन किया है और यहाँ पर हमने क्या किया है, अपडेट एम्प्लॉय डिटेल्स टेबल के अंदर name, password, email, address, city, country, where ID क्या है, इसको हमने क्या कर किया है, स्टोर किया है। इसके बाद इसके बाद बच्चों हमने यहाँ पर क्या किया है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर हमने क्या किया है, अपडेट के बाद वैल्यू को, ये जो हमारी सेटर मेथड दिख रही है, set string, set string, set string, setter method को कॉल किया है। ये जो मेथड है ये हमारी प्रिपेयर्ड स्टेटमेंट क्लास की मेथड है। और इसके बाद में हमने यहाँ पर क्या किया है, यहाँ पर हमने गेट नेम, गेट पासवर्ड, ये एम्प्लॉय क्लास से हमने वैल्यू को क्या किया है, गेट किया है। सारी वैल्यू को गेट करने के बाद में हमने इसको पीएस के अंदर ps.execute update method को कॉल किया है और उसके बाद में हमने क्या किया है, स्टेटस को रिटर्न किया है। जैसे ही हमारा स्टेटस रिटर्न होगा वो कहां पर जाएगा, वो आपके यहां पर जाएगा, अपडेट डिटेल्स के अंदर जाएगा, डिटेल्स 2 के अंदर जाएगा और यहाँ पर चेक करेगा कि यह वैल्यू फैच हो रही है और ये बोलेगा यस फेच हो रही है। जैसे ही सेंड रीडायरेक्ट कर देगा और कहाँ पर भेज देगा, शो डिटेल्स के पास में भेज देगा। तो आपको पेज कौन सा दिख जाएगा, यहाँ पर शो डिटेल्स दिख जाएगा। और अगर आपने कुछ भी रॉन्ग किया तो आपको यहाँ पर क्या मिल जाएगा, एक्सेप्शन मिल जाएगा। तो इस तरीके से हमारा यहाँ पर ये वर्क कर रहा है। इसके बाद में जो हमारा लास्ट पार्ट है वो है इसमें Delete. तो हम शो डिटेल पे चलते हैं और यहाँ पर देखते हैं Delete हम कैसे कर रहे हैं। डिटेल Delete करने के लिए हमने यहाँ पर कौन सा कॉल किया है, Delete डिटेल्स करके हमने यहाँ पर एक Servlet बनाया है। तो देखते हैं इसके अंदर क्या है। इसके अंदर हमने बहुत छोटा सा पार्ट होता है कोड का, यहाँ पर हमने आईडी के थ्रू ही वैल्यूज को Delete करवा रहे हैं। तो यहाँ पर हमने इंटीजर पार्स इंट SID, इसके बाद में हमने com dot coder detail delete details के अंदर कौन सी मेथड कॉल की है, Delete मेथड को कॉल किया है। तो यहाँ पर Delete मेथड क्या कर रही है इसके देखते हैं हम लोग, और ये कहाँ पर अवेलेबल है, ये हमारा कौन से पैकेज के अंदर अवेलेबल है मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर भी हमने एक नॉर्मल सी क्वेरी चलाया है, delete from employee detail table where ID equals to this. इस तरीके से यहाँ पर हमने सेट करने के बाद एग्जीक्यूट अपडेट किया है और यहाँ पर भी स्टेटस को रिटर्न कर दिया है। इस तरीके से हमारा यहाँ पर ये पार्ट चलने वाला है। तो बच्चों यहाँ पर हमने देखा किस तरीके से हमारी सारी के क्लास हमने देखी। तो मैं आपको यहाँ पे कैलकुलेट कराता हूँ। हमने टोटल सारी क्लासेस देखी, Delete डिटेल्स देखा, इसके बाद हमने यहाँ पर ऐड एम्प्लॉय डिटेल्स देखा और इसके बाद में यहाँ पर डिटेल्स सारे हमने एक एक करके कोड देखा। सेव कैसे करते हैं, सिलेक्ट कैसे करते हैं, गेट कनेक्शन डायो क्या होता है, डिटेल Delete क्या होता है। तो इसके अंदर हमने इन सारे कोड को देखा। इसके बाद में आपको मैंने ये भी बताया जो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट था, शो डिटेल्स के अंदर हम लोग चलते हैं कि Servlet के अंदर हम किस तरीके से सीएसएस को इंटरनल एक्सटर्नल सीएसएस को अप्लाई करते हैं। इस तरीके से हम ये सारे कोड को लिखते हैं और सारे कोड को देखते हैं। तो I think आपको बहुत क्लियर हुआ होगा। अभी मैं इसको थोड़ा रन करने के बाद आपको बताऊंगा किस तरीके से हमने डेटाबेस टेबल बनाई है। तो मैं इसको डाउन करने के बाद मैं डेटाबेस के अंदर चलता हूँ और डेटाबेस के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि हमने किस तरीके से टेबल को यहाँ पर क्रिएट किया है। और एक और काम आपको करना है, इसके अंदर आपको ट्रिगर भी बनाना है। तो बच्चों यहाँ पर देखिए हमने यहाँ पर क्रिएट टेबल की है, एम्प्लॉय डिटेल्स टेबल। इसके अंदर हमने ID, name, password, email, address, city, country लिया है और इस तरीके से हमने यहाँ पर क्या किया है, टेबल को क्रिएट किया है। अगर इसमें मैं बात करूं जो आपकी टेबल है रजिस्टर यूजर है, इसके अंदर हमने क्या किया है, ट्रिगर्स को भी सेट किया है। तो मैं आपको बता दूं किस तरीके से हम ट्रिगर सेट करते हैं। तो आपको यहाँ पर ट्रिगर के अंदर जाना है और ट्रिगर के अंदर क्या करना है, I think hang हो गया है ये। तो आपको यहाँ पे Create प्राइमरी की सीक्वेंस करना है। यहाँ पर आपको ट्रिगर का नाम जो भी आपको बनाना है आप दे सकते हो। सीक्वेंस जो भी आपको यहाँ पर हमने एम्प्लॉय यूज़ किया है, कॉलम किस पर्टिकुलर कॉलम में देने वाले हैं, हमने आईडी में देने वाले हैं, तो यहाँ पर हम आईडी ले लेंगे। और पहले से हमने यहाँ पर आईडी अवेलेबल करके रखा हुआ है तो हमने यहाँ पर बना के रेडी कर दिया। तो बच्चों I think आपको ये वीडियो क्लियर हुआ हुआ समझ में आया होगा। ठीक है बच्चों, तो आज के लिए इतना काफ़ी है। Thanks for watching, बहुत बहुत धन्यवाद।